Hello and welcome दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल की नई वीडियो में। दोस्तों अगर आप भी भारत और वेस्ट इंडीज टीम के बीच खेले गए पहले ओडीआई मैच की फुल हाईलाइट देखना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपको टीम इंडिया से जुड़ी हर अपडेट मिले सबसे पहले। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों भारत और वेस्ट इंडीज टीम के बीच तीन मैचों की ओडीआई सीरीज का पहला ओडीआई मुकाबला अहमदाबाद के स्टेडियम में खेला जा चुका है। तो हम आपको बता दें कि ये मुकाबला बिल्कुल एक तरफा मुकाबला खेला गया था, जिसमें सबसे पहले हम आपको बता दें कि टीम इंडिया ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का फैसला लिया था। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन के बारे में, जो कि वो हमें इस मुकाबले में खेलते हुए दिखी थी। तो हम आपको बता दें कि हमें वेस्ट इंडीज टीम की तरफ से खेलते हुए दिखे थे शानदार बल्लेबाज कीरोन पोलार्ड, दूसरे नंबर पर आते निकोलस पूरन, तीसरे नंबर पर आते फेबियन एलन, चौथे नंबर पर आते डैरेन ब्रेवो, पाँचवें नंबर पर आते सैमुअल ब्रुक, छठे नंबर पे आते जेसन होल्डर, सातवें नंबर पे आते शे होप, आठवें नंबर पे आते अकील हुसैन, नौवें नंबर पे आते अल्जारी जोसेफ, दसवें नंबर पे आते ब्रेंडन किंग, जबकि ग्यारहवें नंबर पे आते कीमर रोच। और वहीं बात की टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो हमें टीम इंडिया की तरफ से खेलते हुए दिखे थे शानदार बल्लेबाज rohit sharma, दूसरे नंबर पे आते ईशान किशन, तीसरे नंबर पे आते virat kohli, चौथे नंबर पे आते ऋषभ पंत, पाँचवें नंबर पे आते सूर्यकुमार यादव, छठे नंबर पे आते दीपक हुड्डा, सातवें नंबर पे आते वॉशिंगटन सुंदर, आठवें नंबर पे आते शार्दुल ठाकुर, नौवें नंबर पे आते मोहम्मद सिराज, दसवें नंबर पे आते यूवी चहल, जबकि ग्यारहवें नंबर पे आते प्रसिद्ध कृष्णन। दोस्तों दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन थी जो कि वो हमें पहले ओडीआई मैच में खेलते हुए दिखी थी। तो चलिए अब देख लेते हैं इस मुकाबले की फुल highlights. दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि हमें वेस्ट इंडीज टीम की तरफ से ओपनर्स में देखने को मिले थे शानदार बल्लेबाज शे होप, जबकि दूसरे नंबर पे आते ब्रेंडन किंग। तो हम आपको बता दें कि इस मुकाबले में वेस्ट इंडीज टीम की शुरुआत बहुत ही खराब रही थी। तो हम आपको बता दें कि वेस्ट इंडीज टीम का पहला विकेट बहुत जल्दी गिर गया था, जिसमें हम आपको बता दें कि इस मुकाबले में शे होप ने शानदार शुरुआत करी थी, जिसमें हम आपको बता दें कि उन्होंने शुरुआती शॉट्स में दो शानदार चौके लगाए थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट गिर गया था। तो हम आपको बता दें कि शे होप ने इस मुकाबले में दस गेंद खेली, जिसमें दो चौके की मदद से आठ रन बना सके, लेकिन बाद में कि उनका विकेट मोहम्मद सिराज ने ले लिया था। दोस्तों वहीं बात की ब्रेंडन किंग की, तो हम आपको बता दें कि ब्रेंडन किंग ने भी इस मुकाबले में शानदार शुरुआत करी थी, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी जल्दी गिर गया था। तो हम आपको बता दें कि ब्रेंडन किंग इस मुकाबले में छब्बीस गेंद खेली, जिसमें दो चौके की मदद से तेरह रन बना सके, लेकिन बाद में कि उनको वाशिंगटन सुंदर ने आउट कर दिया था। दोस्तों वहीं बात की डेरेन ब्रेवो की, तो हम आपको बता दें कि डी ब्रेवो को भी स्व शानदार शॉट्स मिले थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी गिर गया था। तो हम आपको बता दें कि डी ब्रावो ने इस मुकाबले में चौंतीस गेंद खेली, जिसमें तीन चौके की मदद से अट्ठारह बना सके, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी वाशिंगटन सुंदर ने ले लिया था। दोस्तों वहीं बात की सैम ब्रुक्स की, तो हम आपको बता दें कि सैम ब्रुक्स ने भी शानदार शुरुआत करी थी, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी जल्दी गिर गया था। तो हम आपको बता दें कि सैम ब्रुक्स ने इस मुकाबले में 26 बॉल खेली, जिसमें बारह नहीं बना सके, लेकिन बाद में कि उनका विकेट यूवी चहल ने ले लिया था। दोस्तों वहीं बात की निकोलस पूरन की, तो हम आपको बता दें कि इस मुकाबले में भी निकोलस पूरन को शानदार शुरुआत मिली थी, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी जल्दी गिर गया था। तो हम आपको बता दें कि निकोलस पूरन ने इस मुकाबले में 25 बॉल खेली, जिसमें तीन चौके की मदद से अट्ठारह बना सके, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी यूवी चहल ने ले लिया था। दोस्तों जिसके बाद बैटिंग से करण पोलार्ड, तो हम आपको बता दें कि पोलार्ड इस मुकाबले में अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पाए और डक पे आउट हो गए। जी हाँ दोस्तों, उनको पहली गेंद पर यूवी चहल ने बोल्ड कर दिया था। दोस्तों जिसके बाद बैटिंग है जेसन होल्डर, तो हम आपको बता दें कि इस मुकाबले में वेस्ट इंडीज टीम के लिए सबसे अच्छी बल्लेबाजी हमें जेसन होल्डर की तरफ से ही देखने को मिली है। तो हम आपको बता दें कि पिछले कुछ सालों से जेसन होल्डर ने हमेशा से वेस्ट इंडीज टीम के लिए शानदार बल्लेबाजी और बॉलिंग करी है और इस मुकाबले में भी उन्हें अपनी टीम की तरफ से शानदार बल्लेबाजी करी है। तो हम आपको बता दें कि जेसन होल्डर ने इस मुकाबले में इकहत्तर गेंद खेली, जिसमें चार शानदार छक्कों की मदद से सत्तावन रन बनाए थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी प्रदीप कृष्णन ने ले लिया था। दोस्तों जिसके बाद बैटिंग थे अकील हुसैन, तो हम आपको बता दें कि अकील हुसैन भी इस मुकाबले में खाता भी नहीं खोल सके और शून्य पे आउट हो गए थे। दोस्तों इनका विकेट भी प्रदीप कृष्णन ने ले लिया था। दोस्तों इसी के साथ ही हम आपको बता दें कि इस मुकाबले में जेसन होल्डर के अलावा हमें फैबिल एलन की तरफ से भी शानदार बल्लेबाजी देखने को मिली है। तो हम आपको बता दें कि अंत में जाकर उन्हें तैंतालीस गेंद खेली थी, जिसमें दो चौके की मदद से उनतीस रन बनाए थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी वॉशिंगटन सुंदर ने ले लिया था। दोस्तों वहीं बात की अलजारी जोसेफ की, तो हम आपको बता दें कि अंत की ओर में अल्जारी जोसेफ ने सोलह गेंद खेली थी, जिसमें एक चौका जबकि शानदार छक्के की मदद से तेरह रन बनाए थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी यूवी चहल ने ले लिया था, जिसके चलते वेस्टइंडीज़ की टीम ने सिर्फ तिरालीस ओवर में ही एक सौ छिहत्तर बना सकी। दोस्तों हम आपको बता दें कि हमें टीम इंडिया की तरफ से शानदार बॉलिंग देखने को मिली वाशिंगटन सुंदर और यूवी चहल की तरफ से। तो हम आपको बता दें कि दोनों स्पिनर ने पूरा सात विकेट लिए थे, जिसके चलते टीम इंडिया इस मुकाबले में बहुत ही अच्छी पोजीशन पे आ गई है।
दोस्तों जिसके बाद चेस करने तो टीम इंडिया की शानदार शुरुआत रही थी। तो हम आपको बता दें कि हमें टीम इंडिया की तरफ से ओपनर्स में देखने को मिले थे शानदार बल्लेबाज rohit sharma, जबकि दूसरे नंबर पर आते ईशान किशन। तो हम आपको बता दें कि वीडियो बनने तक टीम इंडिया ने 50 रन बना लिए थे। इसी के साथ ही हम आपको बता दें कि इस मुकाबले में हमें rohit sharma की तरफ से शानदार बल्लेबाजी देखने को मिल रही है। तो हम आपको बता दें कि अगर आप इस मुकाबले को फुल देखना चाहते हैं तो सबसे पहले आप जा सकते हैं डिज्नी प्लस हॉटस्टार की ऐप पे, वहां पे आपको इस मुकाबलों की फुल हाईलाइट देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं आपके मुताबिक ओडीआई सीरीज कौन सी टीम जीत सकती है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।